Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं China का panda diplomacy के बारे में कि आखिर में ये panda diplomacy है क्या और किस तरीके से एक एनिमल panda China का एम्बेसडर बन गया है। और इस panda diplomacy को समझते समझते हमें ये बात भी ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएंगी कि किस तरीके से दो ग्लोबल सुपर पावर्स आपस में कभी भी नहीं लड़ते हैं और उनका हर वक्त ये कोशिश रहता है कि बैकडोर कम्युनिकेशन चलता रहे ताकि जो मामला है वो ज्यादा एस्केलेट ना हो। आज हम इसी को समझेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास कोई सजेशन, कोई सुझाव है मेरे लिए तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। वैसे तो यूएस और China के बीच में रिलेशन हर वक्त खराब ही रहते हैं, लेकिन साल 2023 में बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे हुए थे जिसको देख के ये लग रहा था कि China और यूएस के जो रिलेशन है वो अपने रॉक बॉटम को टच कर चुका है। अगर मैं सिर्फ दो एग्जाम्पल्स कोट करूँ आप लोगों के सामने तो पहला तो एग्जाम्पल हम सभी को याद होगा जहां पे China के द्वारा एक स्पाई बैलून को लॉन्च किया जाता है, जहां पे वो स्पाई बैलून यूएसए के टेरिटरी में चला जाता है। यूएसए का ये क्लेम रहता है कि वो एक जासूसी करने वाला बैलून है, वहीं पे China का ये क्लेम रहता है कि वो एक सिंपल नॉर्मल वेदर को स्टडी करने वाला बैलून है। लेकिन ये मामला अपने आप में इतना ज्यादा एस्केलेट कर जाता है कि उसको देख के ऐसा लगने, ऐसे लगने लग गए थे कि यूएस और China के रिलेशंस काफी खराब हो गए या इनफैक्ट अपने रॉक बॉटम को टच कर चुका है। और दूसरा इंसिडेंट होता है जब China ने यूएसए को pandas दिए थे एज एन गुडविल जेस्चर, और फिर China ये डिसाइड करता है कि उस सारे जो pandas दिए गए थे उन सभी को वापस वो वहां से बुला लेंगे। तो जैसे कि ये सिंपल होता है कि जब एक देश दूसरे देश से जब अपने एम्बेसडर्स को बुलाते हैं तो ये हमें समझ में आ जाता है कि दो देशों के बीच में जो रिलेशंस है वो काफी खराब हो गए। लेकिन इसी में एक नया अपडेट आता है जहां पे China का Wildlife Conservation Association pandas को देते हैं। सबसे पहला जो pandas है वो दिया जाता है Spain को और दूसरा दिया जाता है यूएस के San Diego Zoo में। और जब भी China ने किसी भी देश को pandas दिए हैं तो ये माना जाता है कि China और उस देश के बीच में जो रिलेशंस है या तो अच्छे हो रहे हैं या तो China उस रिलेशन को अच्छा करना चाहता है। तो हालांकि Spain से China का जो रिलेशन है वो हम कह सकते हैं कि वो अच्छा ही है, लेकिन यहाँ पे जो हेडलाइन बनाने वाली बात थी वो सिर्फ और सिर्फ China और यूएस के बीच में थी। Associated Press के हला-, हवाले से एक खबर आता है जहां पे ये माना जा रहा है कि China यूएस को दो pandas देगा, और क्योंकि पिछले साल ही pandas को वापस रिकॉल कर लिया गया था China के द्वारा, लेकिन सो, लेकिन साल 2024 में China दोबारा से ये फैसला करता है कि वो pandas को देगा। और जैसे ही ये न्यूज पब्लिक डोमेन में आता है, जो एनालिस्ट होते हैं वो इसको as an positive sign consider करते हैं बिटवीन यूएस और China. नो डाउट अगर आप pandas का वीडियोस देखेंगे यूट्यूब पे जाके तो ये काफी अपने आप में एक क्यूट एनिमल है जो दिखने में भी काफी क्यूट है और इनके जो हरकत होते हैं वो भी दिखने में काफी, अ, क्यूट होते हैं। और एक बात मैं और भी बता दूं कि आज के तारीख में यानी कि 2024 में ऑफिशियली ये माना जाता है कि pandas सिर्फ और सिर्फ China के पास में ही है और pandas के रहने के लिए इनको बैम्बू फॉरेस्ट यानी कि जो बांस का जो जंगल होता है या उनका वो कंप्लीट वो इकोसिस्टम जो होता है वही इनको चाहिए होता है। क्योंकि pandas काफ़ी क्यूट लगते हैं, लोगों को काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं और बाय डिफॉल्ट ये सिर्फ China के पास में ही है, तो China इस panda का इस्तेमाल करता है अपने सॉफ्ट डिप्लोमेसी को बढ़ाने के लिए, दिखाने के लिए। किसी टाइम पे म्यांमार या नॉर्दर्न वियतनाम में भी pandas मिलते थे, लेकिन pandas को मेंटेन करना, इनके लिए कंप्लीट इकोसिस्टम को डिजाइन करना, बनाना अपने आप में काफ़ी कॉस्टली अफेयर है। तो China का जो इकॉनमी है वो काफ़ी स्ट्रांग है। तो इन अ वे हम ये मान सकते हैं या कह सकते हैं कि China वो देश है जो panda को अफोर्ड कर सकता है और ये दिखता भी है। ऐसा ऑफिशियली माना जाता है कि साल 1869 के पहले तक panda या इसके जैसा कोई एनिमल भी हुआ करता था। इसके बारे में जो वेस्टर्न कंट्रीज है या जो वहाँ के लोग हैं उनको उनको इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी। सबसे पहली बार 1869 में फ्रांस के एक कैथोलिक प्रीस्ट रहते हैं जिनका नाम पायरी आर्मेंड रहता है, वो इसको देखते हैं। और इस चीज़ को आप अगर आप थोड़ा नॉर्मल कॉमन सेंस से भी अगर आप समझना चाहें कि अगर भारत के पास कोई ऐसा चीज़ है जो दुनिया में और किसी के पास नहीं है, तो भारत ऑफ कोर्स उस चीज़ का इस्तेमाल या जो बेनिफिट है वो अपने फ़ायदे के लिए बिल्कुल करेगा और कहीं ना कहीं भारत उस चीज़ को ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे बार-बार दिखाएगा। एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही China भी करता हुआ आया है और शी जिनपिंग के टाइम में भी ये काफ़ी जो pandas का इस्तेमाल है वो काफ़ी किया गया है। और इनफैक्ट साल 2023 में शी जिनपिंग ने ये कहा भी था कि pandas जो है वो China का एक डिप्लोमेट कह ले या एक, एक एम्बेसडर है between China and American people. क्योंकि pandas दिखने में काफ़ी क्यूट होते हैं, इनकी हरकतें काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए साल 1936 में एक अमेरिकन सोशलाइट उनको ये panda मिलता है और वो panda लाके फिर शिकागो के एक जू में देते हैं, उनको डोनेट करते हैं। लेकिन क्योंकि ये, अ, एनिमल अपने आप में इतना क्यूट है, इसलिए पहले दिन ही जब लोगों को ये मालूम पड़ा था कि panda शिकागो के जू में है, तो पहले ही दिन जो विजिटर्स थे वो कुछ 53,000 से भी यानी कि तिरपन हजार से भी अधिक लोग सिर्फ pandas को देखने के लिए आए थे, वो भी सबसे पहले दिन में ही। साल 1957 से लेकर 1982 के बीच में China ने कुछ 23 जायंट pandas को 9 देशों को दिया था। और अगर आप इन देशों का अगर आप लिस्ट को देखेंगे, जैसे कि सोवियत यूनियन है, नॉर्थ कोरिया है, यूएस है, ब्रिटेन है, आज के डेट में भी इन सभी देशों के साथ जो China का रिलेशन है वो हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक सही है, क्योंकि यूएस और ब्रिटेन का जो अलाय है वो लगभग हम कह सकते हैं कि ब्रिटेन वही करता है जो यूएस उसको कहता है करने के लिए। तो एक्सेप्ट यूएस, ब्रिटेन, हम बहुत हद तक फ्रांस से भी China का रिलेशन अच्छा है, जर्मनी से भी इनका रिलेशन अच्छा है।
तो इन अ वे अगर हम ये समझें कि जब जब China ने जायंट pandas को किसी देश को दिया है तो ये बताता है कि दोनों देशों के बीच में जो रिलेशंस है वो काफ़ी अच्छे हो रहे हैं। पहले क्या होता था कि China pandas को दे दिया करते थे, लेकिन 1980s में क्या होता है कि इनके जो पॉलिसी होते हैं उसमें चेंजेस होते हैं। अब एनिमल्स का जो ब्लैक मार्केटिंग में इस्तेमाल हो गया, क्योंकि रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, अर्बनाइजेशन हुआ है, तो जंगल हैं वो कटे हैं। अगर जंगल कटेंगे तो कहीं ना कहीं जो उसमें रहने वाले एनिमल्स हैं वो भी, उनको भी खतरा महसूस होता है। तो ये सब बहुत सारे वजह में से कुछ वजह होते हैं जिसके कारण 1980s में जो pandas का जो नंबर्स था वो घट जाता है। तो उसके बाद से China ने लोन पे देना शुरू कर दिया। और अगर आप इस लोन का अमाउंट देखेंगे, कहने का मतलब है कि अगर China किसी भी देश को अगर panda लोन पे देता है तो उसका पर पेयर का जो अप्रोक्सीमेटली जो कीमत निकलता है पर ईयर का, वो निकलता है कुछ 1 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स। तो ये अमाउंट भी अपने आप में किसी भी एक छोटे या ग्रोइंग इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ी अमाउंट हो जाती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों pandas को लोन पे लेना भी काफी ज्यादा कॉस्टली हो जाता है। 1980s के बाद जो चेंजेस किए गए हैं पॉलिसी में वो कुछ ऐसे हैं कि China किसी भी देश को panda को लोन पे देगा और वो लोन को जो भी एक टाइम पीरियड होगा उस टाइम पीरियड के बाद China उस कॉन्ट्रैक्ट को दोबारा रिन्यू करेगा। अगर वो रिन्यू नहीं करता है तो जिस भी देश को वो pandas दिया जाता है उस देश को panda को वापस करना होता है। बहुत सारे एक्सपर्ट्स ऐसे मानते हैं ना कि China और यूएस के बीच में जो रिलेशंस थे वो सबसे ज्यादा अच्छे थे रिचर्ड निक्सन के टाइम पीरियड में। कह ले कि नाइनटीन जो सेवेंटीज का दौर था, अर्ली सेवेंटीज का दौर था, वो काफी एक पॉजिटिव दौर था यूएस और China के जियोपॉलिटिकल रिलेशन के पर्सपेक्टिव से, जहां पे उस वक्त के जो China के प्रेसिडेंट होते हैं माओ जेडोंग, वो रिचर्ड निक्सन को दो बड़े-बड़े giant pandas as an gift कह ले या as an as a part of soft diplomacy उनको देते हैं। अब क्योंकि रशिया और यूक्रेन वॉर में है, जहां पे रशिया से भारत भी काफी, अ, बड़े पैमाने पे ऑयल, अ, इंपोर्ट कर रहा है, China भी बहुत बड़े पैमाने पे रशिया से और ईरान से ऑयल परचेज करता है। जब रशिया और ईरान पिक्चर में आते हैं तो कहीं ना कहीं जो बहुत सारे जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनके रिलेशन ईरान के साथ और रशिया के साथ अच्छे नहीं हैं। तो क्योंकि अगर China ईरान से ऑयल परचेज करता है तो बाय डिफॉल्ट यूएस और भी जो वेस्टर्न कंट्रीज है उसको वो नाराज करता है। तो इस चीज को भी आप समझ सकते हैं कि China कभी भी ये नहीं चाहेगा ना कि वो वेस्टर्न कंट्रीज को नाराज करे, क्योंकि China का भी जो डिमांड है वो इनके भी डिमांड अलग-अलग देशों से आते हैं। कहने का मतलब है कि नो डाउट China की इकॉनमी है वो बहुत बड़ी इकॉनमी है, लेकिन फिर भी आपकी इकॉनमी जितनी बड़ी होती है मेंटेनेंस कॉस्ट भी उतना ही ज्यादा होता है। साल 2022 में जब फीफा वर्ल्ड कप हुए थे कतर में, तो China ने दो pandas को कतर को दिया था एज एन सॉफ्ट डिप्लोमेसी। और बाय the way मैं बता दूं आप लोगों की कि China का मिडिल ईस्ट में काफी अच्छे इनके रिलेशंस है, क्योंकि जो पूरा मिडिल ईस्ट में जितने भी जो 18 कंट्रीज हैं उसमें से जो मेजॉरिटी ऑफ देश हैं उनके जो रिलेशन है वो वेस्टर्न कंट्रीज के साथ उतने अच्छे नहीं है। तो ऑफकोर्स जब उन सब देशों का जो रिलेशन है वो वेस्टर्न कंट्रीज के साथ अच्छे नहीं है तो कहीं ना कहीं वो एक China को मौका देता है जहां पे China मिडिल ईस्ट में अपने पैर को जमाए और वहां से सस्ते तेल को इंपोर्ट करे। China का बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट आपका इराक में है, ईरान में है। ऑफ कोर्स जब कतर को उसने दो pandas दिए हैं तो ये भी बताता है कि जो कतर और China के बीच में जो रिलेशन है वो अच्छे हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.